हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान रीट एग्जाम 2021 से जुड़ी आज हम चर्चा करने वाले हैं। क्या आपका रीट का एग्जाम 26 जुलाई को है और क्या मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट करके ऑफिशियली कह दिया है कि रीट का एग्जाम जो है वो 26 जुलाई को है? तो इसी से रिलेटेड आज हम चर्चा करने वाले हैं, इसीलिए आप ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे Detail Wali Study इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा ताकि एजुकेशन रिलेटेड एंड अपडेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, हम आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन ही देते हैं, इसीलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों, अगर आप ये ट्वीट पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि अशोक गहलोत जी ने ट्वीट करके स्पष्ट किया है। तो इट्स इट इस ट्वीट में दिया गया है, रीट भर्ती 2021 की परीक्षा तिथि को रद्द करके नई परीक्षा तिथि 26 जुलाई जारी करने के आदेश दे दिए हैं। जल्द ही विभाग आधिकारिक रूप से नोटिस जारी कर देगा। ईडब्ल्यूएस आरक्षण एवं महावीर जयंती के चलते राजस्थान सरकार ने अंतिम निर्णय लिया है। तो इस ट्वीट में ऐसा दिया गया है कि 26 जुलाई को आपकी रीट की परीक्षा तिथि की घोषणा की जाएगी और आपको ऐसा लगेगा कि मुख्यमंत्री जी ने, माननीय अशोक गहलोत जी ने ये ट्वीट करके कहा है, क्योंकि ऑफिशियल जो अकाउंट्स होते हैं उन, उनका ब्लू टिक होता है, यहाँ भी ब्लू टिक आपको दिख रहा है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको उपेन यादव जी का ये ट्वीट दिखाना चाहती हूँ। इस ट्वीट में उपेन यादव जी ने स्पष्ट कह दिया है कि परीक्षा तिथि के लिए प्रदेश में बेरोजगार पल पल तड़प रहा है और कभी किसी अभी किसी अराजक तत्व ने मुख्यमंत्री जी के नाम से एडिट करके झूठी परीक्षा तिथि वायरल की है, जिससे युवा बेरोजगार परेशान हो रहा है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि वो जल्द ही परीक्षा तिथि की घोषणा कर दें। तो उपेन यादव जी ने भी कह दिया है कि ये जो अभी ट्वीट आया है कि माननीय अशोक गहलोत जी का, ये सरासर फेक है, इस पे आप ध्यान मत दीजिएगा और ऐसे फालतू अफवाहों पे बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिएगा। उपेन यादव जी ने भी स्पष्ट कह, कह दिया है कि कोई है जो फालतू में मुख्यमंत्री जी के नाम से एडिट करके झूठी परीक्षा तिथि की वायरल कर रहा है, तो आप ऐसे ध्यान मत दीजिएगा और आपकी स्टडी जारी रखिएगा। जल्द ही माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन भी किया है अशोक गहलोत जी ने कि वो रीट की एग्ज़ाम तिथि घोषित कर दे, तो जल्द ही आपकी एग्ज़ाम तिथि घोषित हो जाएगी और जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आएगा, न्यू इन्फॉर्मेशन आएगी, हम आपको ज़रूर अपडेट कर देंगे दोस्तों। इसीलिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। Thank you so much.